सबों को नमस्कार, जुले। आज Leh के कांग्रेस पार्टी की तरफ से और मेरे साथ यहाँ पर हमारे प्रदेश के यूथ के प्रेसिडेंट स्मल्ला जी, हमारे ऑनरेबल काउंसिलर भी हैं, हमारे ज़िला Leh के हमारे यूथ के अध्यक्ष टुंडुप नोबू जी हैं, जो हमारे फ्यांग कॉन्स्टिट्यूएंसी के ऑनरेबल काउंसिलर भी हैं। तो ये जो प्रेस वार्ता जो आज हमने बुलाया Leh के कांग्रेस के दफ्तर में, जैसे कि आप सबको मालूम है और पूरा देश जानता है, दुनिया जानता है कि हमारे कांग्रेस के माननीय लीडर Rahul Gandhi जी की सदस्यता रद्द कर दी गई। तो उस विषय के ऊपर, अडानी के विषय के चलते, और क्योंकि Rahul Gandhi जी अब संसद सदस्य नहीं रहे, इन सारे मसले के ऊपर हमने सोचा कि ज़रूरी है, आज देश भर में एक आवाज़ गूंज रही है कि जिस तरह से, किस तरह से एक तानाशाह सरकार अपना रूप और सख्ती से आगे ले जाकर लोगों की जो जिस तरह से सरकार काम कर रही है, तो कहीं ना कहीं लोगों को जागरूक करना ज़रूरी है कि देश कहाँ चल रहा है और देश किस दिशा की तरफ बढ़ रहा है। तो ये इसके बारे में मैं हमारे Ladakh के लोगों के सामने इसको लाना ज़रूरी समझते हैं हम लोग कि ये Rahul Gandhi जी का जो केस है, जो अदानी के मामले में हुआ है, उनका संसद सदस्य रद्द कर दी गई, ये हुआ कैसे? तो सिलसिलेवार तरीके से, तो एक के बाद एक हम बताना चाहेंगे लोगों को ये हुआ कैसे। 2019 अप्रैल 13 तारीख को कर्नाटका के कोलार डिस्ट्रिक्ट में Rahul Gandhi जी, क्योंकि आम चुनाव का समय था, एक जन संबोधन कर रहे थे और जिसमें उन्होंने अपना एक भाषण के दौरान, और अमूमन जो करते हैं कि बेरोजगारी की में बात करना, गरीबों, किसान के बारे में, महिला अत्याचार के बारे में और महंगाई के बारे में, जो अमूमन Rahul Gandhi जी हर जगह देश के हर कोने में जब जब मौका मिलता है तो इसके बारे में वो सरकार को निशाने पे लेते हैं और लोगों के बारे में इन सारी बातों को कहते हैं। तो उस कोलार के उस भाषण में राहुल जी ने एक बात कही कि जो नीरव मोदी है और ललित मोदी है, जिन्होंने हजार करोड़ों रुपए लेकर जो आम जनता का जो पैसा था, जो बैंकों में जमा था, उन सारे पैसों को लूट कर देश से भाग निकला वो लोग। तो ऐसा क्या है कि नीरव मोदी और ललित मोदी, ये सारे मोदी क्यों हैं?
Rahul Gandhi ji ने ये ये ये, ये गौर करने की इसमें ज़रूरत है कि Rahul Gandhi जी ने ये कभी नहीं कहा कि सारे मोदी चोर हैं। उन्होंने कहा कि ये जो सारे जो लोग हैं जो देश से भाग निकला, जिनको सरकार पकड़ नहीं पाई और जिनको वापस लाने में वो विफल रहे, इन सार इन सब के पीछे मोदी क्यों है, इन सब का नाम मोदी क्यों है? तो इसी को चलते 16 अप्रैल 2019 को पूर्णेश मोदी जो गुजरात के एक एमएलए हैं, उन्होंने गुजरात हाई कोर्ट के अंदर एक याचिका दायर की, एक हाँ, सूरत हाई कोर्ट के अंदर एक याचिका दायर की कि Rahul Gandhi जी ने कहीं ना कहीं एक मानहानि, जो जिन लोगों के पीछे मोदी का जो नाम लगता है उनके ऊपर एक डिफेमेशन केस उन्होंने लगाया कि सारे मोदियों को बेइज्जती किया, सारे मोदियों को चोर कहा, जबकि उन्होंने ऐसा बिल्कुल नहीं कहा, ऐसा उन्होंने बिल्कुल नहीं कहा। तो पूर्णेश मोदी जी ने एक कंप्लेन दायर किया हाई कोर्ट के अंदर Rahul Gandhi के खिलाफ, एक मानहानि का केस, एक डिफेमेशन केस उन्होंने लगाया। ये लगाया उन्होंने अप्रैल 2019 16 तारीख को। मार्च 7 2022 को आप देखिए कि पूर्णेश मोदी अब ये पूरा ठंडे बस्ते में चला गया था, 2021 निकल गया, कोई सुनवाई नहीं हो रही थी, ये पूरा बंद, एक तरह से बंद पड़ा हुआ था। फिर वो खुद जाके 22 7 मार्च 2022 को पूर्णेश मोदी जी हाईकोर्ट जाके ये कहते हैं कि ये जो केस मानहानि का जो लगाया उन्होंने Rahul Gandhi जी के ऊपर, उसको स्टे किया, उनको उस, उसके ऊपर स्टे लगाया जाए, उसको फिलहाल बंद किया जाए। तो हाईकोर्ट ने कहा ठीक है भाई, आप कहते हैं बंद करो तो हम बंद करेंगे, क्योंकि केस तो आप ही ने फाइल किया। तो उन्होंने वो केस को बंद कर लिया। 7 फरवरी 2023 को, आप देखिए 7 फरवरी 2023, 7 फरवरी को 2023 तेईस में Rahul Gandhi जी ने लोकसभा के अंदर, क्योंकि वो हमारे वायनाड के संसद हैं और एक वरिष्ठ विपक्ष का एक नेता है, लोकसभा के अंदर उन्होंने अदानी और मोदी जी का जो सांठगांठ है, कैसे अदानी को हिंडनबर्ग रिपोर्ट के आने के बाद पीछे 7-8 साल में अदानी का जो अदानी का जो वैल्यू है, जो अदानी एंटरप्राइज, गौतम अदानी का जितनी भी कंपनियां हैं, चाहे वो देश के अंदर हो चाहे देश से बाहर हो, जो ऑफशोर कंपनीज है, जो शेल कंपनीज है, जो इनएक्टिव कंपनीज है, तो सारा जो अदानी का जो जो अदानी का जो वैल्यू है इतना ज्यादा 7-8 साल में इतना बढ़ गया। 50,000 करोड़ की बात की जाती है, कई साल पहले, आज वो पता नहीं कितना लाख करोड़ तक पहुंच गया।
विश्व के, दुनिया के दूसरे अमीर बिजनेसमैन बन गए वो सात आठ साल के अंदर। तो इन सारे इन सारे इन सब के बारे में Rahul Gandhi जी ने विस्तार से पार्लियामेंट में सारे संसद के सामने लाया लाया और देश के सामने उस बात को उन्होंने जागरूक किया कि अदानी ने किस तरह से देश को लूटा है, किस तरह से देश की कंपनियों को उन्होंने खरीदा है, किस तरह से सरकार ने उन कंपनियों को अदानी को बेचने में एक साथ निभाया है, एक उनको एक मदद पहुंचाई है। तो इन सब के बारे में Rahul Gandhi जी ने लोकसभा में सात फरवरी को 2023 सात फरवरी को उन्होंने बताया। और जब जब सात मार्च सात फरवरी 2023 को उन्होंने बताया तो 16 फरवरी 2023 को जो पूर्णेश मोदी है, जिन्होंने कंप्लेन दर्ज की थी हाई कोर्ट गुजरात के अंदर Rahul Gandhi जी के खिलाफ, और उनके, उन्होंने केस बंद करवाया। अचानक ये पूर्णेश मोदी जी जग गए, वो दौड़ के चले गए गुजरात हाई कोर्ट। उन्होंने कहा जी सर आप ये जो केस जो है उसको केस जो है उसको खुलना पड़ेगा। तो हाई कोर्ट ने केस को खोला दोबारा से, वो जो स्टे लगा तो स्टे को हटाया। स्टे को हटाने के बाद 27 फरवरी 2023 को एक ट्रायल कोर्ट, जो सूरत के एक ट्रायल कोर्ट डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के अंदर एक ट्रायल कोर्ट में उस केस को दोबारा से पेश किया गया। और ट्रायल कोर्ट ने 23 मार्च को 23 मार्च को रिजर्व रखा सेंटेंसिंग का, और 23 मार्च को एक महीने में उन्होंने पूरा ये सारा केस जो मानहानि का मानहानि का केस जो उस ट्रायल कोर्ट में लाया लाया गया पूर्णेश मोदी ने, उसके ऊपर सुनवाई हुई। और 23 मार्च 2023 को, यानी कि इसी महीने में, उन्होंने ट्रायल कोर्ट सूरत ने Rahul Gandhi जी को दो साल का कन्विक्शन डिफेमेशन के केस के मुताबिक केस के चलते दो साल का जो मैक्सिमम जो कन्विक्शन किया जाता है डिफेमेशन के केस के अंदर, उन्होंने Rahul Gandhi के ऊपर लगाया और उनको दो साल का कन्विक्शन उनको सजा सुनाई। दो साल की सजा सुनाई ट्रायल कोर्ट सूरत ने। 24 मार्च को 24 मार्च को विद इन 24 आवर्स 24 घंटे के अंदर पार्लियामेंट सेक्रेटरिएट ने Rahul Gandhi जी का संसद सदस्य, उनकी सदस्यता रद्द कर दी, उनको मेंबरशिप से हटाया गया और Rahul Gandhi को मेंबर पार्लियामेंट से निलंबित किया गया और उनको मेंबर पार्लियामेंट की सदस्य से सदस्यता से उन्होंने हटाया गया विद इन 24 आवर्स। तो मैं लोगों के ये बताना चाहते हैं हम कांग्रेस पार्टी Leh की तरफ से कि हमें ये जानने की ज़रूरत है कि आज देश जिस तरह से अदानी जैसे लोग देश को लूट रहा है, उनकी जितने भी फर्जी कंपनी उन्होंने मॉरिशस में एक कंपनी के नाम पे छह कंपनी खोला गया, एक के नाम पे छह कंपनी, और सारे कंपनियों का एड्रेस एक ही है। स्टेट बैंक से जो स्टेट बैंक के अंदर जो एक नेशनलाइज्ड बैंक है, बहुत बड़ा बैंक है राष्ट्रीय स्तर पर, स्टेट बैंक Ladakh में भी है, कई कई जगहों पर हमारी इसके ब्रांचेस है। स्टेट बैंक में हमारी हमारे आप, आपका और मेरा सबका पैसा उसके अंदर हम, हम लोग रखते हैं, वहाँ पर सेव करते हैं।
और ये क्या कहते हैं एलआईसी जो लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन है तो लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन कॉरपोरेशन ने भी अदानी को पैसा लोन पे दिया, स्टेट बैंक ने भी पैसा लोन पे दिया। तो इस सब के चलते कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ये जो सेंटेंसिंग हुआ है Rahul Gandhi के ऊपर, जो कन्विक्शन हुआ है ट्रायल कोर्ट सूरत ने, अब ये इसके अंदर जो जो लूप होल्स है आगे चल हम विस्तार से इसको बताएंगे। तो किस तरह से आप देखते हैं कि एक बुलेट ट्रेन की तरह एक के बाद एक दर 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 करके Rahul Gandhi को उन्होंने संसद से हटा दिया। वैसे भी भाजपा वाले संसद में कई बार उन्होंने कहा कि हमें Rahul Gandhi को किसी भी तरह हटाना पड़ेगा, Rahul Gandhi को पार्लियामेंट से हटाना पड़ेगा। अब उन्होंने एक पॉलिटिकल तरीके से उनको, जबकि उनके पास बहुमत है, वो कर सकते थे, उन्होंने नहीं किया। उन्होंने सोचा अगर ये करेंगे तो लोग चिल्लाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। उन्होंने कानून के तहत, कानून की, कानून को साथ लेकर, कानून के जरिए उन्होंने Rahul Gandhi को हटाया। इस सब के पीछे क्या मकसद रहा, क्या मंशा रहा इस सरकार का? मैं चाहूंगा कि स्मल्ला जी हमारे काउंसलर हैं, स्मल्ला जी इसके ऊपर थोड़ा लोगों को जागरूक करें कि ये आखिर सेंटेंसिंग हुआ क्या, इसके पीछे कारण क्या है।
जी धन्यवाद। अ, ये कहानी पूरा, अ, अ, देश के सारे लोग कई दिनों से सुन रहे हैं, फिर भी उसमें एक चीज़ बार-बार दोहराने की ये ज़रूरत है कि Rahul Gandhi जी तो बस, अ, टारगेट बन रहे हैं, असल में अदानी जी को बचाना चाह रहे हैं। क्योंकि Rahul Gandhi जी एक, चाहे जितना भी मजाक उड़ाए, अ, बीजेपी के IT cell, वो एक अकेले ऐसे नेता हैं जो निडर होकर सड़क पे हो, संसद में हो, हर जगह अडानी जी और मोदी जी के रिश्ते को का जो सच है उसको देश के सामने लाने की कोशिश बार-बार कर रहे हैं। Rahul Gandhi जी जब भी पार्लियामेंट में बोलते हैं तो उनका माइक बंद कर दिया जाता है या बोलने नहीं दिया जाता है। जैसे कि हमारे Ladakh के लिए ही हमारे कांग्रेस पार्टी से बार-बार रिक्वेस्ट जाने के बाद, अ, हमारे, अ, नेता Rahul Gandhi जी ने सिक्स शेड्यूल के लिए एडजॉर्नमेंट मोशन मूव किया था, उनको करने ही नहीं दिया गया। यहाँ बहुत लोग पूछते हैं कि आप लोगों ने कांग्रेस पार्टी की तरफ से क्या किया सिक्स शेड्यूल, तो Rahul Gandhi जी को तब भी बोलने नहीं दी गई, एक्सेप्ट नहीं किया। हमारे अंबिका सोनी जी ने भी बोला था, तब भी एक्सेप्ट करने नहीं, उनका बोलने नहीं दिया गया। दिग्विजय सिंह जी ने भी बोला, बस उसको एक बात की तरह छोड़ दिया। तो उस तरह से कांग्रेस वालों को बोलने ही नहीं दे रहे। फिर भी Rahul Gandhi जी ने भारत जोड़ो यात्रा के बाद अडानी वाले केस पे बहुत डिटेल में पूरे देश को बताया, तो उसके बाद मोदी जी डर गए। उनका छप्पन इंच का जो सीना है वो पांच इंच का हो गया, क्योंकि वो क्लियरली दिखता है। जैसे उन्होंने ये पूछा कि अडानी जी के अकाउंट में जो फाइनेंशियल टाइम्स ने बोला है, ये Rahul Gandhi जी अपने मन से नहीं बोल रहे, फाइनेंशियल टाइम्स में ये रिपोर्ट किया गया था दो मार्च को, दो मार्च को, बाईस मार्च को, कि उनकी उसमें तेईस हजार करोड़ रुपए उनके फैमिली से रिलेटेड अकाउंट से बाहर से आया, एफडीआई में, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, तेईस हजार करोड़ रुपए। और हमारे देश में कितनी गरीबी है अभी, वो अकेले आदमी के थ्रू शेल कंपनीज। ये शर्म की बात है। इसको जब कोई रेज करता है तो उसको चुप कराने की कोशिश किया जाता है, जिसके शिकार Rahul Gandhi जी बन रहे हैं। लेकिन हम कांग्रेस पार्टी वाले, Rahul Gandhi जी के सारे हम सिपाही, हम चुप नहीं रहेंगे, हम भी बोलेंगे। आपको लगता है तो हमें भी जेल में डालिए। अदानी जी और मोदी जी का रिश्ता क्या है? क्यों वो उनको बचाने के लिए इतना कुछ कर रहे हैं? ये हम बार बार पूछेंगे। हर स्टेट से, हर जिले से अभी इस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस हम कर रहे हैं, हम पूछ रहे हैं। वो अगर नरेंद्र मोदी जी ने कंप्लेन किया होता तो अलग बात थी, हमारे नमग्याल साहब ने बताया, ललित मोदी जी ने, नीरव मोदी, किसी ने नहीं किया, किसी ने नहीं किया।
किसी ने नहीं
तो ये तो केस भी सही से नहीं बन रहा है। बहुत लोग ये भी बोलते हैं कि तो आप लोग कोर्ट के उस, उस पर क्यों सवाल पूछ रहे, क्यों नहीं पूछ सकते? ये किसने कहा कि कोर्ट के निर्णय पे सवाल नहीं पूछ सकते? ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जिसमें कोर्ट ने पहले आ, वो किया, कन्विक्ट किया, उसके बाद छोड़ दिया गया, ये कह के कि भाई नहीं, जेल जाने के बाद भी वापस आते हैं लोग। तो सवाल तो हम पूछेंगे जी। Rahul Gandhi जी और कांग्रेस वाले डरेंगे नहीं, हम पूछते रहेंगे। और खास करके जब भी अदानी की बात आती है तो ये एकदम से डरने लग जाते हैं। तो हम ये बोलना चाहते हैं पूरे देशवासियों को कि हम देश के सर से, Ladakh से भी हम लोग Rahul Gandhi जी के साथ हैं, चाहे कोई कितना भी कुछ इसको ट्रिवियल इशू बना के छुपाने की कोशिश करे, हम ये बताना चाहते हैं हम उनके साथ हैं। हम अडानी और मोदी जी मिलके जो लूट मचा रहे हैं उसके, उसके ऊपर हम लोग आवाज उठाते रहेंगे, चाहे आप लोगों को कितना भी दर्द हो। धन्यवाद।
पीछे देखिए आप ए एस मल्ला जी के ऊपर मैं इससे पहले कि हमारे टुंडुप नुबू जी कुछ कहें, मैं इन्हीं के जो स्टेटमेंट उन्होंने दिया उसको थोड़ा आगे मैं और आगे बढ़ाता हूँ। ये इत्तेफाक की बात है। देखिए, हम लोग कानून के सलाहकार नहीं है और कोई विशेषज्ञ भी नहीं है। हम लोग एक छोटा मोटा कार्यकर्ता है पार्टी के, मगर इतना बाखूबी जानते हैं कि और जो एक्सपर्ट्स हैं, आपने भी देखा, मुझे भी देखा, आप, आप मीडिया वालों, मीडिया भाई बंधुओं को भी मालूम है, हमें मालूम है कि जब कोई डिफेमेशन का केस लगाता है, किसी को हमने बेइज्जती की, किसी को हमने चोर कहा, किसी को हमने कुछ कहा, और वो एक मानहानि का जब केस करता है तो जिस बंदे के ऊपर, जिस आदमी के का नाम लिया गया और जिसके ऊपर नाम लिया गया वही उसी को केस करना होता है। यहाँ पर Rahul Gandhi जी ने नीरव मोदी का नाम लिया, ललित मोदी का नाम लिया, पूर्णेश मोदी कहां से आ गया बीच में?
चोर की दाढ़ी में तिनका
नहीं, पूर्णेश मोदी आया कहाँ से? एक साल तक कहाँ सोते रहे ये लोग? हाई कोर्ट को बोलता है बंद करो, पता लगे कि Rahul Gandhi ने, अच्छा Rahul Gandhi विदेश गए, देश की मौजूदा जो हालात देश के अंदर जो चल रहा है उसके बारे में बताने की कोशिश की, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जागरूक करने की कोशिश की कि जो भी हो रहा है देश के अंदर ठीक नहीं चल रहा। अब उनको जब वापस आए तो भाजपा वाले कहने लगे कि माफी मांगो, माफी मांगो, माफी मांगो। राहुल, Rahul Gandhi क्यों माफी मांगेंगे भाई? किस बात के लिए माफी मांगेंगे? जब इनसे ये सब बात बचा नहीं, जब ये लोग दो चार हो गए, इनके आगे कोई रास्ता, हर रास्ता उनके बंद हो गया। एक सवाल था सरकार के ऊपर, Rahul Gandhi को कैसे बंद किया जाए, इसका मुंह कैसे बंद किया जाए। जब पार्लियामेंट में उन्होंने स्पीच दी, मल्लिकार्जुन खड़गे जो हमारे नेता हैं, विपक्ष के नेता हैं राज्यसभा में और कांग्रेस के नेता हैं, जब इन्होंने पार्लियामेंट में बात करना शुरू किया और उन्होंने जब उन्होंने राज्यसभा में बात की, उनके रिकॉर्ड को एक्सपंज किया गया आप लोगों ने, उनके माइक को ऑफ करते हैं आप लोग। जब Rahul Gandhi जी ने अदानी के बारे में सवाल किया सरकार से, सरकार कैसे अदानी को सपोर्ट कर रही है, देश का छह बड़ा जो एयरपोर्ट है जिसके अंदर ये साफ लिखा गया है कि जब किसी एयरपोर्ट को आप प्राइवेटाइज करते हैं, किसी गैर सरकारी कंपनी को देते हैं चलाने के लिए, उसमें एक क्लॉज था कि जिसको भी आप देंगे, ठेके पे देंगे उस एयरपोर्ट को चलाने के लिए या उसको बेचेंगे, उस शख्स को या उस कंपनी को एयरपोर्ट चलाने का पंद्रह बीस साल का तजुर्बा होना चाहिए। अदानी को देने के लिए आपने उस क्लॉज को भी हटा दिया, उस कानून में आपने संशोधन करके छह बड़े बड़े एयरपोर्ट दे गए। जहाज से चलते हो तो जहाज से अदानी का, पानी से आप चलते हो, शिप से चलते हो, वो, वो पोर्ट अदानी का। तो इन सारे मामलों के ऊपर तो ये सारा लेखा जोखा इसका ये है कि कहीं ना कहीं किसी न किसी, किसी भी तरह Rahul Gandhi का मुंह बंद करना था इन्होंने। और ओबीसी को लेकर इस, इसके बाद नूरबू जी बोलेंगे, ओबीसी को लेकर अब सरकार क्या कह रही है कि Rahul Gandhi ने ओबीसी क्लास को बेइज्जती की। ना नीरव मोदी ओबीसी से आते हैं, ना ललित मोदी जी ओबीसी से आते हैं, तो ओबीसी का मसला आया कहां से? Rahul Gandhi ने ओबीसी के खिलाफ बोला, ओबीसी समुदाय को ठेस पहुंचा। तो ये सारा एक नैरेटिव बनाया जा रहा है दो हज़ार चौबीस को लेकर, किसी न किसी तरह विपक्ष की आवाज़ को बंद करने के लिए। और जेपीसी का जो जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी का जो एक इन्वेस्टिगेशन की जो मांग की थी, पूरा विपक्ष एकजुट होकर उसके बाद उसको उस, उसे ध्यान भटकाने के लिए उन्होंने Rahul Gandhi को किसी भी तरह ये जो हथकंडा अपनाकर Rahul Gandhi का सदस्य उन्होंने रद्द किया। आप नूरबू जी इसके बारे में थोड़ा सा आप नूरबू जी बताएंगे हमारे।
<clears throat> ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ, सबको नमस्कार।
दिरिंग ई प्रेस कॉन्फ्रेंस पो ग्यागर गंगपे ना तेने Rahul Gandhi खोने ग्यापस्कोर ला ई प्रेस कॉन्फ्रेंस पो ग्यागर गंगमे ना डिस्ट्रिक्ट संगमे ना चुन भूतकानी तुस गुने ना 2014 स्टिंग ने ngata Narendra Modi सरकार योंस पाने फल्ला ग्यागर गंगमे का गुपनुन मा मंगपोर योन दुख सनो। कजुक ngalla त्रिसंग लोल तुंची ngala नाम अंग्रेज़ योगा योगा चिकपोने नाम जिक मीमांग का गोपनोन योगा चिकपोने मीमांग से फंतोक से पिया मी सुजी कुचो ता नंग ते छंगमा जेल ला काकचेस अर्धमचेस ते चोक से छोड़लो मांगपो तो खाला ले। स्पेना ते जाने ब्रिटिशर गुने ngata Mahatma Gandhi जेल ला काक्सका पंडित जवाहरलाल नेहरू काक्सका सुभाष चंद्र बोस सरदार पटेल। तेन्ना चोक से डिक्टेटरशिप को ग्यागर ngata independent song ते लोल धुंचिस तिंगने यंग इजु गवर्नमेंट जी क्यों स्काव ngata अंग्रेज़ से संग थुआ चुन नानिन जुनू ना लासना मेतकन सोंग सोंग निज़ाम रिंचन सोंग ngata daily wagers गुन ला तुसिका पेने मा थोप कन सोंग या पेने मा न्यून थोप चे सोंग। तेने ते उन्ना पो खिलाफ मीमांग से फंतोक से पिया दिरिंग कांग्रेस नंग यंग opposition पार्टी छंगमे कुचो ता चिक पुने opposition छंगमा टारगेट चेन चिक तंग या तो न्यून चिक या तो दामिन चिक। इसंग ला चाहे कांग्रेस इंडो चाहे opposition यंग कजुक पार्टी जिगिन नंग त्यो छंगमा गुमाई चोकला क्रिमिनल चार्जेस तंग कुनमा इनोक्जेस you नोक्जेस टेस्टिंग ने ते मी छंगमा ngai Congress nang endo yang party gune nang BJP chap join chua chik pone tene chi changma metkan gyur do le khong yang laksmo gyur do gale sons pasang e control wo dictatorship po tene diring ngata gyagar na mang tyang thal te song te teno kazo butkane tu sena tene Rahul Gandhi kau ngata sajing batget pawan skola kucho tans Ladakh से पिया सिक्स शेड्यूल ना स्टेट हुरे पिया कुचो तांस ते एडजॉर्नमेंट मोशंस क्यों क्यों आज़ाद। तिन्ना चोला दंग निथुप ngata Narendra Modi nang Adani khong nisko de crore stong nishu chaksu me i pene kane yong khong nisko de del bochi yot jagar pena izam lutai chia song seno tewe score la tiwa tia chik pone tene diring tontak metkane keshi chokshina skarte mane kode order bi ste jak chik machang tene ngata parliament yane khong phings te i question gun mati zarte ardama la ngata changma thong do khala le songs pasang gyagar bena mimang manglung sina ngata democracy met na i gyagar bu dula met jarkan bu Congress chikpo men BJP Atal Bihari Vajpayee president prime minister la jane khon yang i jaltat मोलतेन खाला सोंसपा बुटकाने ना खसपा चामशिक प्राइम मिनिस्टर श्क्योतो या ग्यागरे लदाने का उसक्यों चामशिक ग्याला नंग खसपा श्क्योतो ते छंगमे तेन्ना जोनो कि Ladakh ला नंग ग्यागर गुनले ना ngata democracy met na i yul budula met juste सोंसपा दाए ई Rahul Gandhi ngata parliament या फिंचेस पिकेने स्पेरा ngata English na जस्टिस योंचेन blessing.
In disguise ཞུས་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ། ཅིག་ཅིག་ཅིག་པ་ད་ང་ཏང་མི་མཐུན་པའི་སྡེ་པར་ཊི་ཙམ་ཞིག་ཡོད། དེ་རིང་དེ་ཚང་མ་གཅིག་སོང་སྟེ་དེ་རིང་ང་ཏང་Rahul Gandhi རྒྱབ་སྐྱོར་ལ་ཡོངས་ཏེ་ནོག། ཡང་རྒྱ་གར་ན་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་ནོན་བི་ཇེ་པི་པར་ཊི་ཡོད་དེ་ཚང་མས་དེ་རིང་བི་ཇེ་པི་ང་ཏང་ཧ་རའི་ཅོ་དགོས་སོག། བི་ཇེ་པི་ཧྲི་དེ་ཀ་ནས་ཕིང་དགོས་སོག་ཟེར་ཁན་ནི་རྩོད་པ་ཉམ་པོ་འགྲུལ་ལིན་ཡོད་དེ་ནོག། ང་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་དང་ང་ཏང་ཡང་པར་ཊི་དབུ་སྐྱོང་མ་མང་པོ་སྤེར་ན་ལྡི་ལི་ཀེ་ཇྲི་ཝལ་གུན་ནི་ང་ཏང་ཨེ་སེམ་བི་ལི་ན་ཏེའོ་ཞུ་རུ་ཁ་ལ་ལེ། རྒྱ་གར་རི་ན་དེ་རིང་ཚུགས་པ་ཙམ་ཞིག་པྲའིམ་མི་ནིས་ཊར་ཡོང་ཚང་མའི་སང་ཨན་པར་པྲའིམ་མི་ནིས་ཊར་སུ་འདུག་ཟེར་ན་ན་རེན་དར་མོ་དི་འདུག་ཟེར་རུ་ཁ་ལ་ལེ། རྒྱ་གར་རི་ན་དེ་རིང་ཙམ་ཞིག་པྲའིམ་མི་ནིས་ཊར་ཡོད་ནང་ཀ་རབ་ཤན་ནི་ཀེ་སེས་ཀ་ཟུག་གོར་མེནཊ་ཅིག་ནང་ནང་ཚང་མའི་སང་པེན་ཛོས་ཏང་ཁན་ནི་གོར་མེནཊ་བོ་དེ་རིང་ཡི་བི་ཇེ་པི་གོར་མེནཊ་ཨིན་ཞུ་ཁན་བོ་དེ་རིང་རྒྱ་གར་རི་ལ་ད་ནི་ཀ་ང་ཏང་དབུ་སྐྱོང་མ་མང་པོས་མོལ་ཏེ་ནོག། ཡང་བུད་ཀ་ནེ་ཏུས་གུན་ནི་ནང་ང་ཏང་ཨིན་ན་མི་ཌི་ཡ་གྱུར་ཏེ་གཟིགས་ན་ལེ་ནང་ང་ཏང་ཀ་རབ་ཤན་ནི་ཀེ་སེས་གུན་མ་བ་ཌའི་ཆེན་འདུག་ཟེར་ཁན་གུན་ང་ཏང་ཚང་མ་མཐོང་ཏེ་ནོག། སོང་པ་བི་ཇེ་པི་चाहे Ladakh पांडो, चाहे केरला पांडो, चाहे नॉर्थ ईस्ट पांडो, चाहे वेस्ट पांडो, ཀ་རུ་བི་ཇེ་པི་ཡོད། སིརཕ་ཨི་ཀ་རབ་ཤན་ནི་ཀེས་ནང་ཨི་ཙོགས་དྷམ་ཀི་ཏང་ཁན་ནི་ཀེས་གུན་རྒྱ་གར་གང་པོའི་ནང་དེ་རིང་ཡོད་དེ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། སོང་པ་ངས་མ་མང་པོ་ཨི་ཀ་ཅང་ཀ་ཟུག་ངའི་ང་ལ་ཨེལ་ཨོ་པི་སབ་ནང་ཀ་སྨ་ལེ་ཌི་ཊེལ་ཡང་ཞུས་ཏེ་ནོག། ལེ་ཀིན་ཨི་Rahul Gandhi ཙོགས་གུན་ཡ་སུ་ཞིག་དེ་རིང་ཉེ་ཞ་རྒྱུས་ཟེར་ནོག་བུད་ཁན་ཏུས་གུན་ནི་ཀ་ལེའང་ཡ་ཀའུན་སི་ལར་ཨིན་འགྲོ་ཡ་པར་ཊི་ལི་ཌར་མ་མང་པོས་ཀྱང་ཨི་ཟུག་ཀེས་ཏང་ལྡམ་ཨིན་ཀོ་ཤིཤ་ཅོས། ལེ་ཀིན་སུ་ཚང་མ་ལྡིམ་ཁན་མེད་ཀྱག། སུ་ཚང་མ་འཇིགས་ས་མེད་འགྲོ་ཧ་ལ་ལེ། དེ་རིང་ལེ་ཀིན་ཨི་ཀེས་པི་ཀ་ནེ་ཨི་བི་ཇེ་པི་ཨི་ཧར་ཀད་པི་ཀ་ནེ་ཚང་མ་དེ་རིང་མངོན་ཏེ་ནོག། རྒྱ་གར་རི་ན་ཚང་མའི་སང་ཨན་པར་པྲའིམ་མི་ནིས་ཊར་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་ཡོད་ན་ན་རེན་དར་མོ་དི། ཚང་མའི་སང་རྐུན་མ་གོར་མེནཊ་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་ཡོད་ན་དེ་རིང་བི་ཇེ་པི། དེ་ནེ་མི་མང་སེ་ད་ཐག་བཅད་ནེན་དགོས་ཤེས་ཟེར་ནོག། ཨི་ཟུག་གོར་མེནཊ་ཅིག་ནང་མཉམ་པོ་འགྲུལ་ཅེས་ཟེར་ནོག་འགྲུལ་ཅེས་མེན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།
ཨི་ཟུག་ཡ་ལེ་ཨི་ཀ་ཅིག་ཅིག་སྟོང་ཕྲག་ཁྲི་ཕྲག་ན་པེ་ནེ་རྐུ་སེ་འབུམ་ཕྲག་ན་པེ་ནེ་རྐུ་སེ་ཤོར་ཁན་གུན་མ་ཟུམ་མ་ག་མིས་ཇིང་བད་པ་འོ་ནི་ཀུ་ཅོ་ཏང་ག་མིས་རྐུན་མ་འོ་སྐོར་ལ་ཟུམ་མེད། རྐུན་མ་འོ་ཟུམ་མེད་དེ་མི་འོ་ཟུམ་ཅེས་སི་ཁོང་བརྩོན་འགྲུས་ཞུ་རུག། མོ་དི་དེ་ཙམ་དྲག་པོ་ཡིན་ན་འོ་དེ་རྐུ་སེ་ཤོར་ཁན་ཚང་མ་ཟུམ་ཞིག་པ་ཧ་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་ये एक भारत के इतिहास का एक बहुत बड़ा हिस्सा है महाभारत। महाभारत में कौरव जो थे उनके साथ लोग थे, पावर था, पैसा था, सब कुछ था। पांडव सिर्फ पांच थे, लेकिन उनके साथ सच था। तो कांग्रेस पार्टी जैसे पांडव जीते वैसे ही जीतेंगे, ये हम आज यहाँ से ऐलान करते हैं। धन्यवाद।
और मैं आखिर में आखिरी जो मैं सेंटेंस कहना चाहूँगा सारे Ladakh के वासियों से कि हम सबको मिलकर एकजुट होकर इस लोकतंत्र को बचाना है।
डेमोक्रेसी जो इतना खूबसूरत है हमारे देश के अंदर, जहाँ हम सब लोग मिल के बैठते हैं, मिल के देश को आज तक चलाया और आगे भी चलाएंगे सब मिलकर, तो इस लोकतंत्र को हमने बचाना है किसी भी तरह। इस तरह का जुल्म हमने चुपचाप सहना नहीं है। हम चाहेंगे कि Ladakh के लोग सब इकट्ठे होकर Ladakh की तरक्की के बारे में, Ladakh को आगे ले जाने के लिए हम सब काम करें और डरें नहीं और हिम्मत जुटाकर, सर ऊंचा कर हम सब मिल के भाई की तरह हम आगे काम करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं सबसे मैं विदा लेता हूँ। ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ, ཐུགས་རྗེ་ཆེ, ཇུ་ལེ।